नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे channel Learn WIth Dacks में। दोस्तों यहाँ पर हम कर रहे हैं solve standard 12 general stream English first language की ईयर 2021 की जो New Blueprint आई हुई है उसके साथ अटैच किया हुआ सैम्पल क्वेश्चन पेपर, जहां पर फर्स्ट वीडियो में हमने कंप्लीटली सॉल्व किया था Section A को। एंड दोस्तों आज यहाँ पर हम बात करने वाले हैं section B and section C की बिल्कुल वैसे ही डिटेल में। तो बने रहिएगा वीडियो में एंड तक ताकि सारा का सारा सॉल्यूशन जो है वो अच्छे से आपको समझ में आ सके। दोस्तों चलिए सबसे पहले स्टार्ट किया जाए यहाँ पर Section B के इंस्ट्रक्शन से, जहाँ पर हमें इंस्ट्रक्शन में कहा गया है कि read the following words and answer the question. Poem का जो वर्ड्स दिया हुआ है वो हमें करना है रीड, और यहाँ पर टोटल हमें 3 क्वेश्चंस जो हैं वो पूछे गए हैं जो कि कैरी करते हैं 1 marks for each. Total 3 marks के फ्रेंड्स यहाँ पे ये हैं क्वेश्चन। सबसे पहला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 23 कि how does the poet describe her mother, कैसे उनकी मदर को पोएट डिस्क्राइब करती हैं। तो the poet describes her mother as old pale cold and senile. कैसा बताती हैं वो उनकी मदर को, तो वो उन्हें बूढ़ी बताती हैं यहाँ पर। Then friends बात आती है क्वेश्चन नंबर 24 की, what childhood fear is felt by the poet. Poet को बचपन से कौन सा जो डर है वो सता रहा है यहाँ पर। तो the poet's childhood fear was that she would lose her mother to the cruel hands of death and would thus be separated from her forever. यहाँ पर पोएट को एक ही बात का डर है बचपन से कि एक दिन वो अपनी जो मदर है उन्हें खो देंगी या उनकी मृत्यु हो जाएगी और हमेशा हमेशा के लिए उनकी जो मदर है वो उनसे बिछड़ जाएंगी। Then 25 number, mention the way in which the poet bids adieu to her mother. Adieu means विदाई, कैसे वो अपनी मदर को जो है वो विदाई देती हैं। तो यहाँ इसके लिए आंसर बन जाएगा the poet bids adieu to her mother at airport. At parting words of the poet are irony as she says see you soon amma. Airport पर जब वो आखिरी जो शब्द बोलती हैं वो होते हैं सी you soon अम्मा, और मैं तुम्हें जल्द ही दोबारा मिलूंगी। इस तरह कह के वो क्या करती हैं, उनकी मदर को जो है वो विदाई देती हैं। क्वेश्चन नंबर 23 टू 25 फ्रेंड्स हो जाते हैं यहाँ पे सॉल्व। Then बात आती है यहाँ पे क्वेश्चन नंबर 26 टू क्वेश्चन नंबर 29 की, जो कि है एफ ओ एस यानी कि फिगर्स ऑफ स्पीच। यहाँ पर 26 नंबर का क्वेश्चन है, so blot their maps with slum as big as doom. सीधी सी बात है फ्रेंड्स कि अगर हमने फिगर्स ऑफ स्पीच की जब शुरुआत की होगी तो पहली फिगर्स ऑफ स्पीच 99% केस में पढ़ाई जाती है कि भाई जहाँ पर एज आता है सेंटेंस में तो वो क्या होता है, सिमिली होता है। So option number B simile is correct answer for question number 26। Then 27, life is what it is about. ये क्या है, एक ब्रीफ स्टेटमेंट, और जब भी ब्रीफ स्टेटमेंट की बात की जाती है तो वो होता है दोस्तों यहाँ पर एपिग्राम।
Then 28, the police traffic passed with a mind ahead. यहाँ पर दोस्तों ये जो पुलिस ट्रैफिक है इसका मतलब होता है कि जो सिटी के पीपल होते हैं, सिटी के जो लोग होते हैं, वो जब भी दोस्तों यहाँ पे कोई फ्रेज में या सेंटेंस में कुछ स्पेशल निकल के आ रहा है कोई वर्ड उसका मीनिंग, तो ये सीधी सी बात है यहाँ पर ये हो जाता है हमारे लिए metonymy. So option number A metonymy is correct answer for question number 28। Then friends बात आती है 29 की, काफ़ी अजीब सा यहाँ पर कि when aunt is dead her terrified hands will lie. यहाँ पर दोस्तों देखा जाए तो ना ही अकॉर्डिंग टू मी ये बन रहा है पन, ना ही मेटाफोर, ना ही एंटीथेसिस और ना ही लाइटोटिस। सो फ्रेंड्स यहाँ पर इसके लिए करेक्ट आंसर्स या फिर कहा जाए कि करेक्ट जो फिगर्स ऑफ स्पीच बन रही है वो अगर यहाँ हैंड्स will लाई अगर हम लेते हैं तो ये बनता है पर्सोनिफिकेशन, और या फिर इसमें सिर्फ अगर हम हैंड्स को फोकस करते हैं तो ये बनता है सिनेकडक। तो या तो ये पर्सोनिफिकेशन होना चाहिए और या तो ये सिनेकडक होना चाहिए, जो कि हमें नीचे दिए हुए फोर ऑप्शंस में से किसी में भी नहीं दिया हुआ है। So according to me friends यहाँ पर ये जो दो फिगर्स ऑफ स्पीच है ये बन रही है, तो मैंने अलग से यहाँ पर डिफाइन करके आपको ये बता दी हुई है। सो हैंड्स will लाई जो है इसका मतलब ये होता है कि भाई, अ, जब भी, भी कोई नॉन लिविंग थिंग जो है वो कुछ ह्यूमन थिंग कर रहा हो, ह्यूमन एक्शन बता रहा हो उसके लिए फ्रेंड्स, तो ये हो जाता है पर्सोनिफिकेशन। देन फ्रेंड्स यहाँ पर बात की जाए क्वेश्चन नंबर 30 टू 35 की, क्योंकि 29 तक तो हो जाते हैं फिनिश। 30 टू 35 के लिए हम इंस्ट्रक्शन दी हुई है कि answer the following questions in about 4 to 5 sentences each, any 4। हमें तो एनी 4 कहा गया, लेकिन भाई हम तो कर रहे हैं सैम्पल क्वेश्चन पेपर सॉल्व, तो आप सभी की हेल्प के लिए, खास करके ऐसे बच्चों की हेल्प के लिए कि भाई जिनके पास डाइजेस्ट या फिर कोई अदर टाइप का मटेरियल उनके पास अवेलेबल नहीं है कि वो उनके आंसर्स जो हैं वो लिख पाएँ, तो सभी की हेल्प के लिए यहाँ पर हमने 4 नहीं बल्कि 6 के 6 जो क्वेश्चंस हैं वो यहाँ पर किए हुए पिक और मैंने कर दिए हैं इनके सारे के सारे आंसर सॉल्व। सिंपली फ्रेंड्स यहाँ पर आप जो है वो लिख पाएंगे। क्वेश्चन नंबर 30 है, my mother at 66 depicts the subtleties of human relationship, explain. और सिंपली फ्रेंड्स आपको जहाँ पे भी लगता है यहाँ ज़रूरत, वहाँ करिए आप अपना वीडियो पोस्ट और इसका जो आंसर है वो आप लिख सकते हैं। देन फ्रेंड्स बात आती है यहाँ पर 30 के बाद में थर्टी फर्स्ट क्वेश्चन की, 31 नंबर की, कि mention the suggestions given by Stephen Spender to improve the condition of children of the slums in an elementary school classroom in a slum. So इसके लिए फ्रेंड्स यहाँ पर ये रहा आपका आंसर। सिंपली मैंने कहा वीडियो करिए पोस्ट और राइट डाउन करिए आपकी नोटबुक में। देन आता है यहाँ पर question number 32, explain the significance of the title keeping quiet. और इसके लिए भी जो आंसर है ये यहाँ किया हुआ है हमने मेंशन। चलिए फ्रेंड्स बात की जाए यहाँ पर क्वेश्चन नंबर 33 की।
कि what makes human beings love life in spite of troubles and sufferings, clarify your views giving substantial examples with reference to the poem a thing of beauty. And ये रहा यहाँ पर इसका answer. Then 34, describe the plea of the folk who had put up the road side stand, और ये रहा इसका यहाँ पर answer. Then 35 number, why do you think Aunt Jennifer created animals that are so different from her own character, what does this difference suggest. And last वाला जो है 35 उसका भी ये हो गया फ्रेंड्स यहाँ पर आंसर। सो क्वेश्चन नंबर 35 तक फ्रेंड्स ये हो जाते हैं यहाँ फिनिश। एंड इसी के साथ में section B जो है फ्रेंड्स ये भी हो जाता है यहाँ पर कंप्लीटली सॉल्व। बात की जाए यहाँ पर काफ़ी इंपॉर्टेंट ऐसे section C की, लेकिन section C की तरफ आगे बढ़ें उससे पहले मेरी आप सभी से एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि अगर आप यहाँ पर हमारे चैनल पर नए हैं, चैनल को अभी तक SCRIBE नहीं किया है तो नीचे दिए हुए रेड कलर के SCRIBE बटन को दबाकर चैनल को SCRIBE कर दीजिए, बगल में आए हुए बेल आइकन को भी ऑन कर दीजिएगा और जुड़ जाइएगा हमारे साथ हमारे चैनल पर, क्योंकि यहाँ पर आपको Std 12 English Medium की ऐसी ही इन्फॉर्मेटिव जो इंग्लिश की वीडियोज़ हैं वो मिलती रहती हैं। साथ ही साथ वीडियो अगर आपको पसंद आ रही हो तो इसे लाइक ज़रूर से कीजिएगा और दोस्तों के साथ शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलिएगा। यहाँ इस बार हम सेकंड वीडियो पर एम करते हैं 100 लाइक्स का। अगर फ्रेंड्स आप हमें करवा देते हैं यहाँ पर 100 लाइक्स कंप्लीट तो बेहद जल्द लाएंगे यहाँ पर हम section D and section E भी। चलिए बात की जाए दोस्तों यहाँ पर section C की। तो section C जो है इसके लिए यहाँ पर सबसे पहला हमें दिया हुआ है कि रेक्टिफाई दी एरर्स, जो कि है क्वेश्चन नंबर 28 टू 31, जहाँ पर फ्रेंड्स हमें 4 लाइन का यहाँ पर छोटा सा एक पैराग्राफ दिया हुआ है और हर एक लाइन के अंदर एक एरर है और इसका करेक्शन जो है वो हमें करके लिखना है। सबसे पहले है कि whenever I look up for my writing, so look जो है फ्रेंड्स ये यहाँ पर हो जाती है हमारी एरर, जिसके लिए होना चाहिए looked. Then I saw M Hamel sitting, sitting जो है फ्रेंड्स यहाँ पर ये हमारी एरर है, उसके लिए हो जाएगा ये वाला sitting. Then and gazing first at one thing, think नहीं फ्रेंड्स यहाँ पे आना चाहिए थिंक। Then आता है then at another, ये जो ध्यान है ये तो कंपेयरिंग के लिए होता है, हमें तो क्या करना है टी एच ई एन वाला ध्यान लगाना है, टाइम वाला। अब ये ध्यान का एक फैक्ट आपको मैं समझा देता हूँ। देखिए जो टी एच ई एन वाला ध्यान होता है ये क्या होता है फ्रेंड्स यहाँ पे, तो ये होता है किन्हीं दो चीज़ों की कंपैरिजन के लिए। अगर आपको याद रखना है तो याद कैसे रखेंगे आप, देखिए टी एच ए एन के अंदर ए आता है और कंपैरिजन के अंदर भी क्या आता है, ए आता है। Then अगर then की ये वाले बात करते हैं हम लोग तो ये किस लिए होता है यहाँ पर, तो ये होता है टाइम के लिए। देखिए इसमें ई आता है और इसमें भी ई आता है, तो ऐसे आप ई और ई कॉमन निकाल के याद रख सकते हैं और उसमें ए और ए कॉमन निकाल के याद रख सकते हैं कि भाई कंपैरिजन जो होता है उसके लिए टी एच ए एन वाला और टाइम के लिए होता है टी एच ई एन वाला then. चलिए फ्रेंड्स आगे बात की जाए यहाँ पर क्वेश्चन नंबर 40 टू 43 की।
जो कि है यहाँ पर rewrite the sentence using correct meaning of the given phrases और इडियम्स। सिंपली फ्रेंड्स यहाँ पर हमें दिया हुआ एक सेंटेंस एंड उसके बिसाइड हमें दिए हुए यहाँ पर थ्री ऑप्शंस, एक जो है वो करेक्ट है और उसे हमें पिक करना है और रिप्लेस करना है। यहाँ पर कैसे करना है सिंपली मैं आपको समझाता हूँ। फॉर एग्जाम्पल फोर्टी नंबर में आप देखिए कि I started for school very late that morning and was in great dread of scolding. Then friends यहाँ पर थ्री ऑप्शंस हैं, great fear of, great confusion of and great anguish of. So great dread of जो है फ्रेंड्स, ग्रेट ड्रीड ऑफ के लिए यहाँ पे होना चाहिए ग्रेट फियर ऑफ। तो आपको क्या करना है, यहाँ पे ग्रेट ड्रीड ऑफ की जगह सिर्फ लगा देना है ग्रेट फियर ऑफ। तो पूरा सेंटेंस क्या बन जाएगा, I started for school very late that morning and was in great fear of a scolding. Hope so कि आपको समझ में आ गया होगा कि कैसे यहाँ पर ये करना है रिप्लेस। एक और एग्जांपल देख लिया जाए 41 नंबर का, they lived in perpetual state of poverty, जिसमें परपेचुअल जो है फ्रेंड्स इसका मतलब होता है कभी खत्म ना होने वाला, और कभी खत्म न होने वाले के लिए हमें क्या दिया हुआ है, नेवर एंडिंग स्टेट। तो आपको सिंपल लिख देना है they lived in never ending state of poverty, यानी परपेचुअल स्टेट जो है ये रिप्लेस हो जाएगा नेवर एंडिंग स्टेट के साथ में। देन है 42, falling into swimming pool he felt that the curtain of his life fell. The curtain of his life fell का मतलब क्या होता है, ही वॉज डेड, ठीक है, तो ये कर दीजिए replace. Then 43, the tramp plodded along the road. अब दोस्तों प्लोडेड का मतलब क्या होता है कि काफ़ी कठिनाइयों के साथ चलना, सो वॉक्ड विद डिफिकल्टली। तो यहाँ पर ये जो है फ्रेंड्स ये हो जाएगा इधर पे वॉक विद डिफिकल्टी प्लॉडेड के लिए, तो इसे कर दीजिएगा आप रिप्लेस। तो ये खत्म होता है यहाँ पे क्वेश्चन नंबर 40 टू 43। देन बात आती है काफ़ी इंपॉर्टेंट सा और काफ़ी डरावना सा ऐसा यहाँ पर इनडायरेक्ट स्पीच 44 नंबर का क्वेश्चन। अब यहाँ पर फ्रेंड्स आप सभी के हेल्प के लिए ये भी मैंने किया हुआ है ऑलरेडी यहाँ पर प्रिपेयर। सिंपली वीडियो को करिएगा पोस्ट और जहाँ पर आपको लगती है ज़रूरत वहाँ आप राइट डाउन कर सकते हैं। सो ये तो हो गई फ्रेंड्स यहाँ पर इनडायरेक्ट स्पीच जो है वो कन्वर्ट। बात की जाए इसके बाद वाले क्वेश्चन की जो कि है यहाँ पर डू एज डायरेक्टेड। काफ़ी अच्छी सी बात की भाई डू एज डायरेक्टेड जो है ये हमें पूछे जाते थे फाइव टू सिक्स मार्क्स के अंदर और वो भी सेंटेंस वाइज। इसका इस बार वेटेज बढ़ा के कर दिया गया है एट। और सबसे अच्छी बात ये कि भाई हमें दे दी है इस बार एमसीक्यू फॉर्मेट में, जो कि काफ़ी अच्छी सी बात है ये। 45 नंबर का फ्रेंड्स यहाँ पे देख लेते हैं कि do you know anything about cars, तो कि choose the correct assertive sentence. अब फ्रेंड्स असर्टिव सेंटेंस हमें करना तो है, लेकिन यहाँ पर ये क्वेश्चन वाला यानी कि इंट्रोगेटिव सेंटेंस जो है इसे असर्टिव में जब कर रहे हैं तो इसे हमें क्या करना पड़ेगा, नेगेटिव में भी कन्वर्ट करना पड़ेगा साथ ही साथ। तो ये कैसे हो जाएगा कि I don't know something about cars, मतलब मुझे थोड़ा कार के बारे में मालूम नहीं है, बहुत ज़्यादा मालूम है। So according to me option number D जो है फ्रेंड्स ये यहाँ पर होना चाहिए करेक्ट। अच्छा, यहाँ पर जहाँ पे भी मैं अश्योर हूँ वहाँ मैं आपको पहले से कह दूंगा, और जहाँ मुझे लगता है कि डाउटफुल केस शायद मेरा भी हो सकता है तो आप यहाँ पे फ्रेंड्स क्रॉस चेक कर सकते हैं। सो अकॉर्डिंग टू मी फिलहाल के लिए यहाँ पर फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर डी जो है ये होना चाहिए यहाँ पे correct answer. Then what is mean by this, choose the correct active, active voice. अब यहाँ पे what is mean by दिया हुआ मतलब ये पैसिव है और इसे हमें कन्वर्ट करना है एक्टिव में। तो सबसे पहले what and what common निकाल लेते हैं, ठीक है। इज दिया हुआ मतलब सीधी सी बात है कि भाई एक्टिव वॉइस में क्या रहा होगा, या तो डू रहा होगा या तो डज रहा होगा, तभी यहाँ पे इज आया होगा। तो यहाँ पर बी और डी जो है फ्रेंड्स ये तो हमारे आंसर्स नहीं होने वाले हैं, यानी हमारा आंसर या तो ए है और या तो सी है। चलिए मीन बाय this, देखिए यहाँ यू का जिक्र किया गया, जब यू के बारे में तो हमें कहीं कहा ही नहीं गया है, मतलब ये भी आंसर हमारा नहीं होना चाहिए। हमारा आंसर क्या होना चाहिए, option number C. What does this mean, what does this mean का क्या हो जाएगा, व्हाट का what common रहता है यहाँ पे, डज जो है उसके लिए हो गया is. Then friends यहाँ पर मीन जो था इसकी थर्ड फॉर्म हो जाती है मींट, और दिस जो है ये हो जाएगा हमारे लिए by this. So active to passive में हो गया कन्वर्ट, एंड ये तो फ्रेंड्स ऑब्वियसली अश्योर हूँ मैं कि भाई ऑप्शन नंबर सी जो है ये हो जाएगा हमारे लिए correct answer. Then 47, all night Gandhi ji remain awake, पूरी रात जो गांधी जी हैं वो जागते रहे थे। जागते रहे थे इसका मतलब क्या, नेगेटिव में करना है तो वो सोए नहीं थे। अब सोए नहीं थे के लिए अगर सीधी सी बात है फ्रेंड्स हम देखते हैं तो समझ में आएगा कि भाई बी और डी तो आंसर नहीं आना चाहिए, तो आंसर जो है वो या तो ए में से है और या तो सी में से है। देखो एक तो कांट दिया हुआ है और एक did not दिया हुआ है, तो देखिए गांधी जी रिमेन, ईडी लगा हुआ है, ईडी है मतलब पास्ट है और पास्ट के लिए क्या होना चाहिए, डीड होना चाहिए। सो ऑप्शन नंबर सी जो है ये हो जाएगा हमारे लिए करेक्ट आंसर कि all night Gandhi ji did not sleep, Gandhi ji पूरी रात सोए नहीं थे, मतलब जाग रहे थे। अश्योर फ्रेंड्स यहाँ पे भी 47 में। 48 आता है, the place was quiet, choose the correct interrogative sentence. अब यहाँ पर द प्लेस वाज क्वाइट जो है इसके लिए होना चाहिए wasn't the place quiet, option number A. 49, you do preach worse than a person, choose a correct positive degree. अब यहाँ पर कहा गया you do preach worse than a person, so यहाँ ये पर्सन लिखा हुआ एक्चुअली में पर्सन होना चाहिए यहाँ पे, सो यहाँ होना चाहिए पर्सन और डू दिया हुआ है मतलब कि ये यू के साथ है और पर्सन के साथ डज हो जाएगा ये। Then not preach so bad as you, does not है, नॉट आया मतलब सो और एज आ गया। Yes friends option number A जो है ये हो जाएगा यहाँ पे हमारे लिए करेक्ट आंसर। Then 50 नंबर का question, he only stared at the young girl in boundless amazement, choose the correct exclamatory sentence. यहाँ मैं भी हूँ कंफ्यूजन में, but according to me now option number C जो है ये होना चाहिए यहाँ पे फिलहाल के लिए करेक्ट आंसर। क्रॉस चेक करना अब बिल्कुल भी ना भूलिएगा इस वाले क्वेश्चन में। देन बात की जाए 51 की, तो I am sure भाई क्वेश्चन टैग की बात की गई है, गांधी जी कैप्ट, कैप्ट यानी कि क्या है, पास्ट, और पास्ट हो तो भाई सीधी सी बात है कि आंखें बंद करके डिडंट ही वाला हम ले सकते हैं, गांधी जी के लिए ही हो जाएगा। So option number C, Gandhi ji kept long distance watch on the ashram didn't he, तो यहाँ पर कैप्ट था इसके लिए हो गया डिड। लास्ट 52 नंबर का, Franz was too slow to reach school in time. सीधी सी बात है भाई कि यहाँ क्या कहा गया है, choose the correct removal of to sentence, यानी रिमूव टू है। रिमूव टू के लिए रूल क्या है, टू जो है उसकी जगह होना चाहिए सो, और ये वाला टू जो है उसकी जगह होना चाहिए दैट, और यहाँ पर फ्रेंड्स जो है उसके लिए होना चाहिए ही, और वॉज है तो होना चाहिए कुड। सेंटेंस क्या है, एफर्मेटिव है नेगेटिव है, तो बोले ये सेंटेंस एफर्मेटिव है। हमारा आंसर क्या बनना चाहिए रिमूव टू का, नेगेटिव, तो कुड नॉट। चेक करते हैं कुड नॉट वाला सेंटेंस कौन सा है। सो ऑप्शन नंबर ए जो है वो है हमारे लिए करेक्ट आंसर कि भाई Franz was so slow that he could not reach school in time. And यहाँ पर इसी क्वेश्चन नंबर 52 के साथ में सेक्शन सी जो है फ्रेंड्स ये भी हो जाता है कंप्लीट, और बी एंड सी जो है दोनों के दोनों हमने कर लिए यहाँ पर सॉल्व। होप सो कि यहाँ पर जो भी सॉल्यूशन मैंने किया आपको प्रोवाइड वो आ गया होगा आपको अच्छे से समझ। बस तो इसी के साथ की जाए हमारी आज की वीडियो कंप्लीट। लेकिन जाते जाते वीडियो को लाइक एंड शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलिए, क्योंकि एम किया हुआ है 100 लाइक्स का, एंड आफ्टर दैट मिलना है हमें section D and section E के, और हम तो काफ़ी लंबे सफ़र के लिए हैं फिलहाल यहाँ पर। तो बस तो मिलते हैं बेहद जल्द एक न्यू वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू सो मच। जय हिंद, वंदे मातरम।